हेलो दोस्तों मैं बात करने वाला हूँ इसरो द्वारा संचालित मीसन EOS-3 के बारे में इसके जरिये भारत आस्मान से धर्दी की निगरानी करने में सच्छम होगा EOS-3 अपनी तरह का पहला सेटलाइट है जिसे जियो सिंक्रोनस ट्रांसफर ओर्बिट में अस्थापित किया जाएगा तो चलिए दोस्तों इसके बारे में मैं आपको विस्तार से बताता हूँ क्या है अर्थ आपजर्वेशन सेटलाइट भारतिय अस्पेस रिसर्च एजेंसी यानि की इसरो ने अंतरीच में एक और इतिहास रचने जा रही है 12 अगस्त को इसरो अर्थ आपजर्वेशन सेटलाइट EOS-3 लांच करेगा 37 अस्पेस सेंटर स्री हरिकोटा के सेकेंड लांच पैट से इस सेटलाइट की लांचिंग सुबह 5 बच के 43 मिनिट पर होगी इसरो के मुताबिक EOS-3 की मदद से अपने हीद के बड़े छेतर की रियल टाइम इमेज उपलब्द हो सकेगी इसके अलावा यह अलग-अलग एजन्सियों को मौसम वा जलवाई परिवर्तन से संबन्धी डेटा की जनकारी भेज़ेगा इसके सफल लांचिंग के बाद भारत की ताकत में व्रिधी होगी इस सेटलाइट की मदद से जलास्यों, फर्षलों, तुफान, बार्ध और फॉरेस्ट कवर में होने वाले बदलाओं की रियल टाइम मोनिटरिंग संभव हो सकेगी यह सेटलाइट असमान में इसरो की आँख के तोर पर काम करेगा यह सेटलाइट पृत्वी के रोटेशन के साथ सिंक होगा, जिससे ऐसा लगे कि यह एक जगह इस्तिर है यह GSLB की चौदाहमी उडान होगी इसरो का GSLB F-10 रोकेट से 2268 किलोमीटर के अर्थ अबजर्वेशन सेटलाइट EOS-3 को जियो और्बिट में अस्थापित करेगा इसरो के लिए यह इस साल का पहला प्राइमरी सेटलाइट लॉंच है GSLB की चौदाहमी उडान होगी इससे पहले इसरो ने 28 फरवरी को 18 छोटे सेटलाइट लॉंच किये थे जियो सिंक्रोनस सेटलाइट लॉंच वेहिकल भारत दवारा डेवलप सबसे बड़ा सेटलाइट लॉंच वेहिकल है या चौथी पिडि का लॉंच वेहिकल है इसमें तीन अस्टेज और चार बुस्टर है उपरी अस्टेज में स्वादेसी क्रायोजेनिक इंजन लगा है GSLB का इस्तमाल मुखरिब से सेटलाइट को जियो सिंक्रोनस ट्रांसफर और्बीट यानि की जी टी ओ में अस्थापित करने के लिए होता है 37 दोवन अस्पेस सेंटर सिरिहरी कोटा के सेकेंड लॉंच पैट से इस सेटलाइट को 5 बच कर 43 मिनट पर लॉंच किया जाएगा हलांकि इसका फाइनल लॉंच मौसम के हलाद पर निर्भर करेगा बुधवार सुबह 3 बच करते 40 मिनट से ही इसका काउंट डाउन सुरू होगा EOS-3 सेटलाइट को GSLB F-10 वहिकल की मदद से धर्टी की कच्छा में अस्थापित किया जाएगा यह अपनी तरह का पहला सेटलाइट है जिसे जियो सिंक्रोनस ट्रांसफर ओर्बिट में अस्थापित किया जाएगा धर्टी से यह करीब 36,000 किलोमीटर उपर होगा इसरो ने ट्वीट कर काउंट डाउन सुरू होने की जनकारी दी है इसरो ने ट्वीट किया GSLB F-10 EOS-3 मिसन लांज के लिए काउंट डाउन आज 37 अंतरीष्ट केंद्र सार स्रीहरिकोटा से सुबह 3.43 मिनट पर सुरू हो चुका है तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही आपको यह वीडियो कैसा लगा आप हमें कमेंट वोक्स में बता सकते हैं अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो ऐसे ही और भी वीडियो देखने के लिए आप हमारा YouTube चैनल Trending India को सब्सक्राइब करें अब मिलते हैं बहुत जल्द अगले वीडियो में तब तक के लिए जाहिं